Welcome and dear student, this is Aman sir और आप देख रहे हैं टेक्निकल प्रिपरेशन। तो यहाँ पर आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट की चर्चा करने वाले हैं। आपने अक्सर देखा होगा कि जिसमें हम हीटर चलाते हैं वो वाला सॉकेट थोड़ा बड़ा होता है और जिसमें हम अपने सामान्य उपकरण चलाते हैं वो वाला सॉकेट थोड़ा सा छोटा होता है। क्या दोनों में वोल्टेज अलग होते हैं? क्या दोनों में करंट की मात्रा अलग होती है? या दोनों में वाटेज का होता है अंतर? इसी तरह के कॉन्सेप्ट का बात करने वाले हैं हम आज। तो आज हम चर्चा करने वाले हैं कि भाई ये भेदभाव कैसा, एक सॉकेट छोटा है एक सॉकेट बड़ा है, दोनों में वोल्टेज समान है लेकिन करंट अलग-अलग है। तो आइए समझते हैं इस कॉन्सेप्ट को। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आईएसआई नियम के अनुसार जो थ्री पिन या सिक्स पिन सॉकेट जो डिजाइन किए जाते हैं वो कुछ ऐसे होते हैं। थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो गया, कोई बात नहीं। ये अर्थ, ये लाइन और ये न्यूट्रल, ये अर्थ, ये फिर अर्थ, ये लाइन, ये फिर लाइन, ये फिर न्यूट्रल, ये फिर न्यूट्रल। और यहाँ पर आप ये देख सकते हैं कि ये हमारा 6 एम्पेयर 220 वोल्ट स्टैंडर्ड रेटिंग लिख रहा हूं मैं, 50 हर्ट्ज यानी कि एसी धारा। यहाँ पर ये लाइन, ये न्यूट्रल और ये अर्थ, ये हमारा अर्थ सेक्शन, ये हमारा लाइन और ये हमारा न्यूट्रल। और यहाँ पर 220 वोल्ट 16 एम्पेयर 50 हर्ट्ज। तो ये आपके सामने चित्र स्पष्ट है। तो आइए समझते हैं क्या भेदभाव है दोनों में। भाई मेरे, जब आपने वायरिंग का सेक्शन पढ़ा होगा तो वहां पर यह बताया जाता है कि आईएसआई नियम के अनुसार, आईएसआई माने इंडियन स्टैंडर्ड ऑफ इंस्टीट्यूशन, तो आईएसआई नियम के अनुसार वायरिंग सेक्शन में दो अलग-अलग सेक्शन बांटे गए हैं, lighting circuit, power circuit. Lighting circuit, power circuit. Lighting circuit कम वाटेज के लिए है, पावर सर्किट अधिक वाटेज के लिए है। तो कितना वाटेज के लिए है, तो यहां पर मैं आपको बता दूं कि ये जो हमारा 6 एम्पेयर का सेक्शन है उसमें हमारे 800 वाट तक का लोड मान्य है, और ये जो हमारा 16 एम्पेयर का है यहां पर हमारे 3000 वाट तक का लोड मान्य है। यानी कोई भी ऐसा उपकरण जो 800 वाट तक का है आपके छोटे से छोटे सॉकेट में कार्य करता है, जैसे कि इलेक्ट्रिक प्रेस और कोई भी सामान्य उपकरण जैसे कि मोबाइल चार्जर हो गया या और टीवी हो गए और जैसे भी दूसरे उपकरण हैं। लेकिन क्या आप उस छोटे सॉकेट में हीटर को जला सकते हैं? हीटर को जलाने पर क्या होता है कि उसका सॉकेट जो है जल जाता है। क्यों जल जाता है? क्योंकि करंट के रेटिंग का फर्क होता है। अधिक धारा अधिक ऊष्मा, अधिक धारा अधिक ऊष्मा। ध्यान से सुनिए इस बात को, आप समझ रहे होंगे कि ऊष्मा का डायरेक्ट संबंध धारा से होता है। जैसे ही अधिक धारा का प्रवाह होगा अधिक ऊष्मा उत्पन्न होगी। हाँ, जूल्स के नियम की बात कर रहा हूं मैं, H बराबर आई स्क्वायर आर टी। देखिए मैं लिख देता हूं यहां पर H बराबर आई स्क्वायर आर टी, ये आप समझ रहे होंगे, यानी कि हीट का सीधा संबंध करंट के वर्ग से है, जितना ज़्यादा करंट होगा उतना ज़्यादा ऊष्मा होगी। तो यहाँ पर क्या होता है कि जब हम छोटे सॉकेट में हीटर चला लेते हैं तो वो सॉकेट जो है जल जाता है या स्विच जो है वो जल जाता है। वो क्यों जल जाता है? क्योंकि आईएसआई के नियम के अनुसार इसकी गणना 6 एम्पेयर तक के भार के लिए की जाती है, जो कि 800 वाट वोल्टेज और करंट दोनों को मिलाकर हो जाता है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन के तौर में या फिर आपके घरेलू उपकरण के तौर में किसी भी तरीके से पूछा जा सकता था। तो यहाँ पर बताने का उद्देश्य केवल यही था कि आपको lightning load और power load में अंतर पता होना चाहिए। तो इसी तरह के अधिक जानकारी को प्राप्त करने के लिए देखते रहें टेक्निकल प्रिपरेशन।